नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है एक और बड़ी शिक्षक भर्ती को लेकर मुख्यमंत्री के द्वारा एक बड़ा फैसला लिया गया है, जिसको लेकर यहाँ से मुख्यमंत्री की तरफ से पूरी शिक्षक भर्ती परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक और सटीक जानकारियां सबसे पहले मिलती रहें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। अगर बात की जाए शिक्षक भर्तियों के अंदर धांधली और भ्रष्टाचार को लेकर, ये लगातार हर परीक्षा के अंदर देखने के लिए मिल रहा है और अब ये मामले लगातार आप सभी के सामने निकल कर भी आ रहे हैं। ऐसा ही हमने उत्तर प्रदेश के अंदर भी देखा है, इसके अलावा और भी अलग अलग राज्यों में भी देखा है। एक बार फिर से शिक्षक भर्ती की परीक्षा को रद्द कर दिया गया है और इसकी जानकारी खुद मुख्यमंत्री के माध्यम से दी गई है। मुख्यमंत्री के निवास पर आयोजित हुई बैठक के माध्यम से रीट लेवल टू मतलब कि जूनियर भर्ती की जो परीक्षा है उसको यहाँ से रद्द करने का जो फैसला है वो किया गया है। इसके अलावा यहाँ पे बासठ हजार पदों पर एक बार फिर से नई शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी किया जाएगा। इसको लेकर यहाँ से भी जानकारी आप सभी के सामने देखने के लिए मिल जाएगी। उनका कहना है कि रीट लेवल टू की परीक्षा के अंदर हुई धांधली और भ्रष्टाचार के चलते मुख्यमंत्री की तरफ से इस परीक्षा को रद्द करने का फैसला किया गया है। साथ ही उनकी तरफ से ऐलान भी कर दिया गया है कि अब नए सिरे से लगभग बासठ हजार पदों पर एक नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा, जिसके बारे में जानकारी आप सभी के सामने नीचे लिखी हुई है कि अब जो रीट की शिक्षक भर्ती होगी लगभग पैंसठ हजार पदों पर करवाई जाएगी। अब ये जो परीक्षा रद्द की गई इसका दोबारा से आयोजन होगा। और यहाँ पर जो बात की जा रही है वो राजस्थान शिक्षक भर्ती को लेकर है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रीट के अंदर लगभग बत्तीस हजार पदों पर भर्ती का notification जारी किया गया था। पेपर लीक हो जाने के बाद से यहाँ पे लगातार अधिकारियों के ऊपर सवाल खड़े किए जा रहे थे। अंत में मुख्यमंत्री के माध्यम से इस परीक्षा को रद्द करके अब पैंसठ हजार पदों पर नए सिरे से शिक्षक भर्ती कराए जाने का फैसला लिया गया है, जो कि संबंधित है परीक्षा के अंदर धांधली और भ्रष्टाचार को लेकर एक बड़ी अपडेट देखने के लिए मिली है। आमतौर पे ऐसा नहीं होता है, खासकर उत्तर प्रदेश के अंदर भले ही कितनी बड़ी धांधली भ्रष्टाचार हो जाए, लेकिन शिक्षक भर्ती या फिर अन्य भर्तियों की परीक्षाओं को रद्द नहीं किया जाता है। बाकी आप सभी की क्या राय कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।